अध्याय दो दित से किसी के दोखे में न आना क्योंकि वह दिन न आएगा जब तक धर्म का त्याग न हो ले और वह पाप का पुरुष अर्थात विनाश का पुत्र प्रकट न हो जो विरोध करता है और हर एक से जो इश्वर या पुज्य कहलाता है अपने आपको बड़ा ठेहराता है यह तक कि वह परमेश्वर के मंदर में बैठ कर अपने आपको इश्वर ठेहराता है क्या तुम्हें स्मर्ण नहीं कि जब मैं तुम्हारे यहां था तो तुम से यह बाते कहा करता था तुम उस वस्तु को जानते हो जो उसे अभी रोक रहा है कि वह अपने ही समय में प्रकट हो क्योंकि अधर्म का वेद अब भी कारे करता जाता है पर अभी एक रोकने वाला है और जब तक वह दूर नहों जाए वह रोके रहेगा तब वह अधर्मी प्रगट होगा जिसे प्रभु ईशु अपने मुँगी फूंक से मार डालेगा और अपने आगमन के तेज से भस्म करेगा उस अधर्मी का आना शैतान के कारे के अनुसार सवप्रकार की जूठी सामर्थ्य और चिन्न और अधुद काम के साथ और नाश होने वालों के लिए अधर्म के सवप्रकार के धोके के साथ होगा क्योंकि उन्होंने सत्य से प्रीम नहीं किया जिससे उनका अधार होता इसी कारण परवेश्वर उनमें एक भटका देने वाली सामर्थ्य को भेजेगा कि वे जूठ की प्रतीति करें ताकि जितनी लोग सत्य की प्रतीती नहीं करते वरन अधर्म से प्रसन होते हैं वे सब दंड पाएं हे भाईयों और प्रभु के प्रिय लोगों चाहिए कि हम तुम्हारे विश्य में सदा परमेश्वर का दन्यवाद करते रहें क्योंबी परमेश्वर ने आजिसे तुम्हें चुन लिया कि आत्मा के द्वारा पवित्र बनकर और सत्य की प्रतीती करके उधार पाओ जिसके लिए उसने तुम्हें हमारे सुसमाचार के द्वारा बुलाया कि तुम हमारे प्रभु ईशु मसीख की महिमा को प्राप्त करो इसलिए हे भाईयों इस्थिर रहो और जो जो बातें तुम्हें चाहे वचनिया पत्री के द्वारा हमसे सीखी है उन्हें थाम हे रहो अंत शांति और उत्तम आशा दी है तुम्हारे मनों में शांति दी और तुम्हें हर एक अच्छे काम और वजन में द्रड़ करें